धारा तीन सौ चौवन और उसके पार्ट ए बी सी डी क्या है, उनका हिंदी रूपांतरण क्या है, वे सेक्शन क्या कहते हैं, अगर कोई महिला झूठा केस करे तो पुरुष उसको कैसे जीते, अगर सच में किसी महिला के साथ गलत हो जाए तो वो कैसे मजबूत केस करे, इसमें पुलिस और कोर्ट का रोल क्या है, बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर आता है, अगर किसी महिला को कंपनसेशन लेना हो तो वो कैसे ले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, 2012 में जब निर्भया कांड हुआ तो उसके बाद सोचा गया कि महिलाओं के प्रति बहुत ज़्यादा अपराध बढ़ रहे हैं, इसलिए लॉ में अमेंडमेंट होना चाहिए। काफ़ी सेक्शन नए जोड़े भी गए, कुछ सेक्शन में चेंजिंग भी हुआ, जैसे रेप केस, एसिड अटैक, इन सब में चेंज हुआ और एक सेक्शन तीन सौ चौवन इसके अंदर भी चेंज हुआ। पहले तीन सौ चौवन में सिर्फ दो साल तक की सज़ा थी, ये एक बेलेबल ऑफेंस था। बाद में इसको चेंज कर दिया गया, नॉन बेलेबल कर दिया गया, सज़ा भी बढ़ा दी गई और साथ में इसके चार पार्ट और बना दिए गए। वे चार पार्टों में कुछ पार्ट इसके बेलेबल थे, कुछ नॉन बेलेबल। तो कुल मिलाकर आज तीन सौ चौवन के पांच पार्ट है, तीन सौ चौवन और तीन सौ चौवन ए बी सी डी। तो आइए जानते हैं सबसे पहले इनके हिंदी रूपांतरण और इनमें बचाव के बारे में। तीन सौ चौवन, स्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से उस पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग। जो कोई किसी स्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से या यह संभवतः जानते हुए कि तद्वारा वह उसकी लज्जा भंग करेगा, उस स्त्री पर हमला करेगा या आपराधिक बल का प्रयोग करेगा, वह दोनों में से किसी भी बात की कारावास है जिसकी अवधि एक वर्ष से कम नहीं होगी परंतु पाँच वर्ष तक हो सकेगी, से दंडित किया जाएगा तथा जुर्माना भुगतान करने का भी दायी होगा। दोस्तों, ये धारा कहती है कि अगर कोई पुरुष किसी महिला का बलात्कार करने की कोशिश करता है और वह बलात्कार नहीं कर पाता है तो वह इस धारा के अंतर्गत दोषी करार किया जाएगा। इसमें सजा के लिए एक साल से पाँच साल तक के कारावास की बात कही, मतलब एक किसी भी हालत में आपकी सज़ा एक साल से कम नहीं होगी। अगर सज़ा होती है तो एक साल से तक तो होगी ही होगी और वह पाँच वर्ष तक हो पाएगी। यह एक गैर जमानती अपराध है, नॉन बेलेबल ऑफेंस। इसमें पुलिस जमानत नहीं दे सकती, इसमें कोर्ट से ही जमानत मिलती है। तो जब भी कोई महिला आप पर झूठा केस बनाने की कोशिश करेगी तो वो क्या करेगी, सबसे पहले अपने कपड़े फाड़ेगी। कपड़े फाड़ने के बाद वो अपने शरीर पर निशान बनाएगी अपने नेल्स से। इसके बाद आपके ऊपर झपटेगी और आपके कपड़े फाड़ने की कोशिश करेगी और आपके चेहरे पर या शरीर पर निशान बनाने की कोशिश करेगी ना नेल्स से, ताकि ये पता लगे कल को कि आपने उसके साथ असॉल्ट किया था। तो आपस में गुत्थम गुत्थी में उसको भी चोट लगी और आपको भी चोट लगी, लेकिन आपको अपने आप को बचाना है, अपने कपड़ों को बचाना है, अपने शरीर को बचाना है कि उस पर किसी प्रकार का कोई निशान नहीं लगे। और मोबाइल निकालकर उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग बनानी स्टार्ट कर देनी है। जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग बनानी स्टार्ट करते हैं तो ऐसे में महिला क्या करती है कि आपके मोबाइल को छीनने की कोशिश करती है। बस यही चीज़ आपको रिकॉर्ड करनी है और दिखाना है कोर्ट को, देखिए मैं उस महिला के पास नहीं जा रहा हूँ, ना ही उससे मैं कोई लड़ाई झगड़ा कर रहा हूँ, बल्कि उससे ये कह रहा हूँ कि मुझसे दूर है, लेकिन वो ही मेरे ऊपर झपट रही है। मैंने मोबाइल निकाला, वो मेरे मोबाइल को छीनना चाह रही है, इसका मतलब वो खुद लड़ना चाह रही है। लड़ाई उसने स्टार्ट की है, वो मुझसे लड़ रही है, वो झूठा केस कर रही है। यही चीज़ है जिससे कि पुलिस उसकी कंप्लेंट पर क्लोजर रिपोर्ट लगा सकती है और कल को अगर केस हो भी जाता है तो आप कोर्ट में केस जीत भी जाते हैं। सेकेंडली काम आपको क्या करना है, अगर उस महिला ने सौ नंबर की कॉल की है तो आपको भी सौ नंबर की कॉल करनी है, आपको पुलिस को बुलाना है। इसके अलावा अगर आपके कोई यार दोस्त आसपास हैं तो उनको भी आप कॉल करके बुला सकते हैं ताकि वे आ जाए और कल को उसमें विटनेस बने। इसके अलावा अगर आसपास कोई सीसीटीवी कैमरा है तो कोशिश कीजिए कि आप वो सीसीटीवी कैमरे के दायरे में चले जाएं। सीसीटीवी कैमरे के दायरे में जाने के बाद आपकी पीठ उस कैमरे की तरफ होनी चाहिए और उस महिला का फेस उस कैमरे की तरफ, ताकि उस महिला के चिल्लाने के, नाटक करने के एक्सप्रेशन उस कैमरे में आ जाए। इससे ये साबित होगा कि देखिए वो महिला कितनी बदतमीजी से चिल्ला रही है, बातें कर रही है। अगर उसमें वॉइस रिकॉर्डिंग भी ना हो और सिर्फ वीडियो ही बन रही है तो भी आपको सपोर्ट ही करेगी वीडियो। इसलिए जब भी ऐसा कोई इंसिडेंट आपके साथ गलत हो रहा हो तो आपको सीसीटीवी कैमरे के पास जाना चाहिए या खुद रिकॉर्डिंग बनानी स्टार्ट कर देनी चाहिए। और आसपास अगर कोई आपको ऐसा व्यक्ति या विटनेस नज़र आ रहा है जो आपको लगता है कि भी आपको सपोर्ट कर सकता है तो उससे आप रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं कि वो आपके केस में विटनेस बने। इसके अलावा अगर बात करते हैं सच में अगर किसी महिला के साथ कोई पुरुष गलत कर रहा है तो उस महिला को क्या करना चाहिए, उस महिला को पुलिस को कॉल करना चाहिए और उस व्यक्ति की रिकॉर्डिंग कर लेनी चाहिए, ताकि कल को व्यक्ति अगर वहाँ से भाग भी जाता है और कल को ये भी कह देता है कि मैं उस जगह था ही नहीं, तो ये साबित हो जाएगा कि मोबाइल से कि वो उस वक्त था, उसके बाद मोबाइल में रिकॉर्डिंग है, मोबाइल में भी पता लग जाता है कि रिकॉर्डिंग बनी है तो किस दिन बनी है, किस समय बनी है, ताकि वो व्यक्ति अपने आप को बचा नहीं सके। तो इसके अलावा अगर महिला के कोई कपड़े वगैरह फटे हैं या चोट लगी है तो उसको अपना मेडिकल कराना चाहिए, जो भी उसके कपड़े हैं उनको उसको पुलिस को सीज कराना चाहिए ताकि वे सबूत के रूप में काम आए और ऐसे करके एक मजबूत केस वो बना सकती है। अगर पुलिस किसी महिला की शिकायत रजिस्टर करने से मना करती है तो section 166 A IPC में वो कंप्लेंट कर सकती है, ताकि उसमें अगर कोई पुलिस किसी महिला की रेप या छेड़खानी या एसिड अटैक की कंप्लेंट को लेने से मना करती है तो पुलिस वाले को ही दो साल तक की सज़ा हो सकती है। तो इस सेक्शन के डर से पुलिस वाले कंप्लेंट भी करते हैं। हालांकि इसी सेक्शन के डर से अपनी नौकरी बचाने के लिए वे झूठी कंप्लेंटों को भी रजिस्टर कर देते हैं। तीन सौ चौवन ए लैंगिक यंत्रणा तथा लैंगिक यंत्रणा के लिए दंड। दो, दोस्तों ये लैंगिक यंत्रणा का मतलब होता है सेक्सुअल हैरेसमेंट। तो इस सेक्शन का मतलब हुआ sexual harassment and punishment for sexual harassment. निम्नलिखित कृत्य करने वाला व्यक्ति लैंगिक यंत्रणा के अपराध का दोषी होगा। मतलब कि नीचे दिए दिए हुए जो ये चार आपको भाग दिखा नजर आ रहे हैं सब क्लोज फोर, अगर कोई भी व्यक्ति इनमें से कोई भी कृत्य करता है तो वह सेक्सुअल हैरेसमेंट के लिए दोषी होगा। जैसे कि फर्स्ट पार्ट देखें, शारीरिक संपर्क एवं वांछनीय तथा अनुचित लैंगिक संकेत अंतर्गत करने वाले उल्लंघन या मतलब कोई भी व्यक्ति अगर किसी स्त्री को छूता है या फिर उसको कोई संकेत करता है दूर से ही। सेकंड देखिए, सहवास की मांग या आग्रह करना, मतलब अगर आप किसी लड़की से ये कहते हैं या किसी औरत से कहते हैं कि वो उसके साथ हम हम बिस्तर हो। थर्ड है, किसी महिला की इच्छा के विरुद्ध उसे अश्लील साहित्य सामग्री दिखाना। अगर कोई महिला नहीं चाहती लेकिन आप उसको कोई गलत फोटो या वीडियो दिखाते हैं। फोर्थ है, कामुकतापूर्ण टिप्पणी करना। अगर आप किसी स्त्री पर किसी भी प्रकार की कोई ऐसी गलत टिप्पणी करते हैं जो कि सेक्सुअल हैरेसमेंट में आती है, मतलब गंदी गंदी प्रकार की कोई टिप्पणी करना, तो आप इस अपराध के अंतर्गत दोषी पाए जाते हैं। अब इसमें देखिए कि इसमें नीचे दो पार्ट हो रहे हैं, सेकंड और थर्ड। तो सेकंड पार्ट कहता है कि इसका जो खंड फर्स्ट है, मतलब इसमें से जो फर्स्ट सेकंड थर्ड, अगर आप इन तीनों में से कोई अगर आपने अपराध किया है, जैसे कि शारीरिक संपर्क या सहवास की मांग या किसी महिला की इच्छा के विरुद्ध, तो ऐसे में आपको कठोर कारावास होगी जो कि तीन वर्ष तक का हो सकता है या जुर्माना, दोनों से दंडित किया जाएगा। दोस्तों, ये एक बेलेबल ऑफेंस है, इसमें जमानत मिल जाती है। इसका अगर आप ये थर्ड पार्ट देखें तो ये कहता है कि आपको उपधारा फर्स्ट के फोर्थ पार्ट, मतलब अगर लास्ट वाला पार्ट जो फोर्थ है, कामुकतापूर्ण टिप्पणी करना, अगर आपने ये वाला अपराध किया है तो आपको इस धारा के तहत एक साल तक की सज़ा मिल सकती है और जुर्माना दोनों हो सकते हैं। दोस्तों, नॉर्मली इस सेक्शन में केस बहुत कम देखने को मिलते हैं, क्योंकि ये इंसिडेंट अगर कोई होता भी है तो इसकी कंप्लेंट नॉर्मली की नहीं जाती है। अगर कोई बाद में करता भी है तो केस बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है। लेकिन फिर भी अगर कोई लड़की आप पर झूठा आरोप लगाए कि भी आपने ऐसी कोई पेशकश उसको की थी कोई गलत काम के लिए, या कोई गलत आपने उसको वीडियो रिकॉर्डिंग या कोई फ़ोटो ऐसा या साहित्य कुछ ऐसा दिखाया है, तो आप उसके लिए डिनाई कर सकते हैं। लेकिन आपको इसमें एक बात का ध्यान रखना होता है कि आपको अपना डिफेंस लेके चलना होता है कि उस महिला ने या उस लड़की ने ऐसा आरोप आप पर क्यों लगाया, उसकी क्या वजह रही। एक मजबूत डिफेंस होना चाहिए कि अगर आपको कोई पारिवारिक झगड़ा पहले से चल रहा है तो आप उसको साबित करेंगे, या फिर कोई और दूसरी वजह रही है कि जिसके कारण उसने ऐसा आपके साथ किया, जैसे कि कोई आपकी पहले उससे कोई लड़ाई झगड़ी हुई हुआ हो, उसका कोई उसने बदला लेना हो, इसलिए उसने ऐसा कुछ ऐसी कंप्लेंट की हो, तो इस बात का अगर आपके पास कोई अच्छा डिफेंस है तो आप ये केस जीत सकते हैं। अब अगर लेडीज़ की बात करें कि सच में अगर उसके साथ ऐसा कुछ गलत हुआ है, किसी लड़के ने ऐसी कोई घटना या कोई ऐसी हरकत की है, तो वो फ़ौरन उसी वक्त ही कंप्लेंट करे। अगर वो बाद में कंप्लेंट करती है तो फिर साबित करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए जब भी ये इंसिडेंट उसके साथ हो, उसी वक्त ही पुलिस को कॉल करें और उसी वक्त ही उस व्यक्ति को अरेस्ट कराएं। बेशक ये बेलेबल ऑफेंस हो, लेकिन केस को अगर जीतना है, मजबूत करना है, तो उसी वक्त ही कॉल होनी चाहिए। तीन सौ चौवन बी, वस्त्रविहीन करने के आशय से महिला पर दांडिक बल का प्रयोग या प्रहार। जो कोई भी किसी महिला को वस्त्रविहीन करने के आशय से दांडिक बल का प्रयोग करता है या प्रहार करता है या ऐसे करते का दुष्प्रेषण करता है या वस्त्रविहीन होने को बाध्य करता है, वह दोनों में से किसी भांति की कार्रवाई से जो तीन वर्ष से कम का नहीं होगा या सात वर्ष तक का हो सकता है तथा जुर्माने से भी दंडित दंडित किया जाएगा। दोस्तों, ये धारा कहती है कि अगर कोई पुरुष किसी महिला को मजबूर करता है कि वह वस्त्रविहीन हो या फिर उसके ऊपर बल का प्रयोग करता है या स्वयं उसको वस्त्रविहीन करता है या ऐसा कोई प्रहार करता है जिससे कि वस्त्रविहीन हो जाए, तो वह किसी भाता की भांति की कारावास जो कि तीन वर्ष से कम नहीं होगा। मतलब तीन वर्ष से अगर सज़ा होती है तो तीन वर्ष से किसी भी हालत में कम नहीं होगी, तीन वर्ष से सात वर्ष तक की सज़ा होगी। ये नॉन बेलेबल ऑफेंस है, इसमें पुलिस को बेल देने की पावर नहीं है, इसमें बेल आपको कोर्ट से ही मिलेगी। दोस्तों, तीन सौ चौवन बी में अगर कोई महिला झूठा आरोप लगाती है कि आपने उसे वस्त्रविहीन करने की कोशिश की या उसके कपड़े फाड़े या इस तरह से कोई हरकत की है, तो उसके लिए वही है पहली वाली बात की वीडियो रिकॉर्डिंग करे या कोई सीसीटीवी कैमरा हो तो उसका सहारा ले, या अपने किसी जानकार रिश्तेदार को वहाँ बुलाए या कोई आसपास विटनेस हो तो उनका सहारा ले। अगर सच में किसी महिला के साथ किसी पुरुष ने ऐसा किया है, कोई लड़ाई झगड़ा ऐसा हुआ है, तो वह अपने कपड़ों को सीज कराए पुलिस के सामने, उसी वक्त पुलिस को कॉल करके बुलाए, अपनी कंप्लेंट रजिस्टर कराए, तभी वो मजबूत केस कर सकती है। तीन सौ चौवन सी ताक झाँक यानी कि छिपकर देखना। जो कोई भी अंतरंग करते में लिप्त किसी भी महिला को देखता है या तस्वीर उतारता है, मतलब कि अंतरंग से मतलब होता है कि कोई भी महिला अगर अपने भी पति के साथ या फिर अपने शरीर की सफाई में कोई ऐसा कार्य करे जो कि वो प्राइवेटली ही करती है, ऐसे में उसको देखता है या उसकी फ़ोटो लेता है या वीडियो बनाता है या ऐसी तस्वीर का प्रचार करता है या ऐसी परिस्थितियों में जहाँ वह सामान्यतः या तो अपराधी द्वारा या अपराधी के कहने पर किसी अन्य व्यक्ति द्वारा नहीं देखे जाने की प्रतीक्षा करती है। कोई व्यक्ति या तो ऐसा खुद करता है या किसी से करवाता है और महिला को इस बारे में नहीं पता लगता और वो बाद में पता लगता है, तो वह पर, प्रथम दोष सिद्ध पर दोनों में से किसी भांति की ऐसी अवधि की कारावास जो कि एक वर्ष से कम का नहीं होगा या तीन वर्ष तक का हो सकेगा, दंडित किया जाएगा। मतलब एक साल से तीन साल तक के कारावास के लिए दोषित किया जाएगा। यहाँ एक साल से कम का मतलब ये है कि भाई अगर सज़ा होती है तो किसी भी हालत में एक साल से कम नहीं होगी, तीन साल तक हो सकती है, उसमें जुर्माना भी लगेगा। अगर वह दोबारा ऐसा करते हुए पकड़े जाता है तो उसको तीन से सात साल तक की सज़ा और जुर्माना दोनों लगेंगे। अब दोस्तों इसमें देखते हैं, इसमें दो स्पष्टीकरण है। फर्स्ट जो स्पष्टीकरण है वो कहता है कि भी स्त्री के कौन कौन से वे अंग हैं, उनके इस बारे में बताया हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं। और इसमें यह भी बात कही हुई है कि अगर स्त्री सार्वजनिक शौचालय प्रयोग कर रही है, उसमें अगर ऐसा होता है, या फिर वो सार्वजनिक शौचालय प्रयोग नहीं कर रही है और कोई और ऐसा करते कर रही है और वो किसी सार्वजनिक स्थान पर नहीं है, मतलब प्राइवेटली उसके अपने मकान पर, घर पर या फिर कहीं पर कुछ किराए पर रेंट पे लिया हुआ, वहाँ ऐसा कर रही है, अगर व्यक्ति वहाँ पर उसको देखता है या वीडियो बनाता है या फोटो लेता है तो दोषी पाया जाता है। इसका अगर सेकंड स्पष्टीकरण है जो उसको देखे तो जहाँ पीड़िता ऐसे करते की छवि लेने की सम्मति देती है, मतलब कोई भी लड़की ये कहती है कि हाँ आप मेरी फ़ोटो या वीडियो बना लो, पर इसे अन्य व्यक्तियों को प्रसारित करने के लिए नहीं, या जहां ऐसी छवि या कृत्य को प्रसारित किया जाता है इस प्रसार इस धारा के अधीन अपराध माना जाएगा। मतलब कि लड़की ने ये तो कह दिया कि आप मेरी ऐसी फ़ोटो या वीडियो बना लो, लेकिन उसने ये कहा, ये नहीं कहा कि आप इसको प्रसारित मतलब वायरल कर दो, आप इसको व्हाट्सअप फेसबुक पर भेज दो। अगर कोई लड़का ऐसा करता है तो वो इस धारा के अंतर्गत भी दोषी माना जाएगा। तो जो लड़के सोचते हैं कि अपने गर्लफ्रेंड के साथ मैंने कोई फ़ोटो या वीडियो बनाई है, दोनों ने अपनी मर्जी से बनाई है, तो मैं उसको वायरल कर सकता हूँ, तो अगर आप ऐसा करते हैं तो इस धारा के अंतर्गत आप दोषी पाए जाते हैं। इसमें अगर जो फर्स्ट पार्ट है, मतलब पहली बार अगर आप ऐसा दोषी करते हुए पाए जाते हैं तो आपके खिलाफ जो अपराध होता है वो जमानती होगा। दोबारा अगर ऐसा करते पाए जाते हैं तो वो गैर जमानती मतलब नॉन बेलेबल ऑफेंस होता है। तीन सौ चौवन सी, दोस्तों अगर कोई महिला आपके ऊपर झूठा आरोप लगाती है कि आपने उसकी फ़ोटो ली है या वीडियो बनाई है या उसको वायरल किया है, तो नॉर्मली बचने के लिए यही है कि अगर आपके मोबाइल से ऐसा कुछ नहीं हुआ है तो आप बच सकते हैं। नॉर्मली ऐसे में पुलिस के पास जाएं और अपने जो भी आपके पास लैपटॉप है, कंप्यूटर है, मोबाइल है, अगर पुलिस जो भी चाहती है वो उनको सौंप दे, उसमें से कोई भी चीज़ ऐसी नहीं निकलती है तो आप बच सकते हैं। इसके अलावा अगर वो महिला ये कहती है कि उसके पास कहीं से वायरल होकर कोई चीज़ आई है और शक है कि आपने ऐसा किया है, तो उसकी चैन से पुलिस पता लगा सकती है कि भी ये इंसान, ये जैसे उस लेडीज़ के पास कहीं से वायरल होकर आई है, उसके किसी यारे प्यारे ने देखी, तो वो कहाँ से आई है, किसके पास है। तो चैन कितनी भी लंबी हो, अगर आप सही हैं तो आपके ऊपर कोई कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी आपके ऊपर आरोप नहीं लगेगा, पुलिस आपको वैसे केस से बाहर कर देगी। फिर भी अगर झूठे आरोप में किसी प्रकार से दबाव में अगर पुलिस ने अगर केस बना भी दिया, आपको कर भी दिया, कोर्ट पहुंचा भी दिया, तो भी आप आराम से केस से बरी हो सकते हैं। अगर कोई महिला, अगर उसको लगता है कि किसी लड़के ने ऐसा किया है तो फ़ौरन पुलिस में कंप्लेंट करे। वो जहाँ पर उसको पता लगा है उसी वक्त उसी पुलिस स्टेशन में या उसी पुलिस स्टेशन की जुरिडिक्शन में जहाँ भी खड़ी है वहीं एफ I R register करा सकती है। अगर इंसिडेंट दिल्ली का है और वो बॉम्बे में है और उसको बॉम्बे में पता लगता है तो बॉम्बे में एफ I R करवा सकती है। तो उसको इस चीज़ में बिल्कुल देरी नहीं करनी चाहिए। जो भी उसके डिवाइस उसको मिला है, जहाँ से भी वो चीज़ आई है वीडियो, उसको डिवाइस समेत पुलिस को दे, पुलिस उसको फोरेंसिक लैब भेजेगी और वहाँ से पता लग जाएगा कि वो चीज़ कहाँ से, किसके पास से होते हुए वहाँ तक पहुँची है। ऐसे करके जो भी दोषी होगा उसको सज़ा करवा सकती है। तीन सौ चौवन डी पीछा करना। जो कोई भी फर्स्ट किसी महिला का पीछा करता है या ऐसे महिला की अनिच्छा के स्पष्ट संकेत के बावजूद व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाने के लिए ऐसी महिला से संपर्क करता है या संपर्क करने का प्रयास करता है, मतलब महिला ने मना कर दिया कि आप मेरा पीछा मत कीजिए, मुझसे यारी दोस्ती मत कीजिए, उसने ऐसा इशारों से भी कहा या मुझसे बोल कर कहा हो, लेकिन फिर भी अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है। और सेकंड देखें, जो कोई भी किसी महिला के इंटरनेट, ईमेल या इलेक्ट्रॉनिक सप्रेशन के रूप के अन्य रूप के प्रयोग का निरीक्षण करता है या पीछा करने का अपराध करता है। मतलब अगर आप किसी महिला को इंटरनेट से या ईमेल से, व्हाट्सएप, फेसबुक से कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं या फिर उसका कोई भी ऐसा इलेक्ट्रॉनिक आइटम आप चेक करते हैं निरीक्षण, देखो प्रयोग का निरीक्षण करता है, मतलब आप उसको चेक भी करते हैं पीछे से चोरी से, तो भी आप इस अपराध के दोषी होते हैं। परंतु यह कि ऐसा आचरण पीछा करने के तुल्य नहीं होगा अगर पीछा करने वाला व्यक्ति दर्शाता है कि वह अपराध रोकने या पता करने के प्रयोजन से पीछा किया गया। मतलब कि इसमें फर्स्ट पार्ट देखिए तो इसका, तो ये कहता है कि अगर कोई पति भी अगर अपनी पत्नी का पीछा करता है अपराध का पता करने के लिए, तो वो इसमें दोष सिद्ध नहीं है। इसके अलावा बाकी इसमें भाई अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी, जैसे पुलिस है, रो एजेंट है, या फिर कोई भी और व्यक्ति अगर गवर्नमेंट ने अधीन किया हुआ है कि वह पीछा कर सकता है, पता कर सकता है, वो ऐसा करता है तो वो दोष सिद्ध नहीं होगा। इसका सेकंड पार्ट देखिए कि पीछा किसी विधि के अधीन किया गया था या किसी विधि के अधीन किसी व्यक्ति पर आरोपित आवश्यकता या किसी शर्त का अनुपालन करने के लिए किया गया था। भाई अगर कोई आपस में विधि के अधीन कोई व्यक्ति अगर अपॉइंट किया हुआ ऐसा करता है या कोई ऐसी शर्त लगी है तब ऐसा किया जाता है। इसमें थर्ड देखें कि परिस्थिति विशेष में ऐसा आचरण युक्ति संगत एवं प्रयुक्त था। मतलब अगर ऐसी कोई स्थिति सपोज कीजिए कि अगर आपको कोई गलत एक्टिविटी नज़र आ रही है कि कोई महिला ऐसा करने जा रही है गलत, जैसे कि कोई बम ब्लास्ट कहे या कुछ और भी ऐसी आपराधिक प्रवृत्ति की बात कहे, अगर आप ऐसे में पुलिस कॉल करते हैं और उस महिला का पीछा करते हैं तो आप अपराध नहीं करते हैं। इसके अलावा सेकंड पार्ट देखिए, जो कोई भी पीछा करने का अपराध करता है वह प्रथम दोष सिद्ध, मतलब अगर पहली बार आप ऐसा करते हुए पकड़े जाते हैं तो आपको तीन साल तक की सज़ा हो, हो सकती है और साथ में जुर्माना भी। लेकिन ये जमानती अपराध होगा अगर आप फर्स्ट टाइम ऐसा करते हुए पाए जाते हैं। लेकिन अगर सेकंड टाइम ऐसा आप करते हुए पाए जाते हैं या पहले आपको सज़ा मिल चुकी है तो आपको पाँच साल तक की सज़ा होगी और जुर्माना भी होगा, और ये गैर जमानती मतलब नॉन बेलेबल ऑफेंस होगा। दोस्तों इस सेक्शन में अगर कोई लड़की केस करती है, अगर वो केस इलेक्ट्रॉनिक आइटम से जुड़ा हुआ, जैसे कि व्हाट्सअप फेसबुक पर अगर किसी लड़के ने कोई गलत कमेंट किया है या उसको परेशान किया है, तो फिर वो केस बहुत ज़्यादा मजबूत बनता है, लड़के को फिर बचने के चांसेस नहीं होते हैं। ऐसी कंडीशन में अगर आपने कोई कमेंट किसी फेसबुक ग्रुप में किया है, अगर वो कमेंट सच्चा है, सही है, तो आप बच सकते हैं कि भी मैंने ग्रुप में उसने ये बात कही थी तो सभी ने कमेंट किया तो मैंने कर दिया। लेकिन अगर आप पर्सनली उसको कमेंट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, अगर उसमें बदतमीजी नहीं है तो आप पहली बार में बच सकते हैं। लेकिन अगर उसने आपको वार्निंग दी है और इसके बाद भी आप उसको जाकर कमेंट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, तो फिर सज़ा से कोई नहीं बचा सकता। और रही बात नॉर्मली पीछा करने की, अगर कोई लड़की रास्ते में जा रही है, अगर उसने झूठा आरोप लगाया कि आप उसका पीछा कर रहे हैं, तो आप बता सकते हैं कि भी मैं तो उस जगह जा रहा था और उसका रात जाने का रास्ता यही है, तो इसीलिए इसको गलतफहमी हुई है। लेकिन अगर सच में किसी लड़की या कोई लड़का पीछा कर रहा है तो उस लड़की उसी वक्त ही पुलिस को कॉल करनी चाहिए और साथ में उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग बना लेनी चाहिए कि लड़का उस जगह था और उस स्थान पर मैंने उसकी रिकॉर्डिंग बनाई है। तो अगर वो लड़का वहाँ से गायब भी हो जाता है या पुलिस आने से पहले भाग जाता है या पुलिस के आते ही भाग जाता है, तो कल को ये सबूत आपके साथ रहता है कि ये लड़के की मैंने वीडियो रिकॉर्डिंग बनाई थी, उस जगह की लोकेशन उसमें आई हुई है, तो लड़के को सज़ा होगी। कोर्ट के रोल की बात करें दोस्तों, कोर्ट में अगर केस जीतना है तो जो जो F.I.R. में एलिगेशन लगाए गए हैं उन सबको झूठा साबित करना होता है।
ऐसा साबित करके ही हम केस जीत सकते हैं। और अगर कंप्लेनेंट की बात करें तो कंप्लेनेंट को चाहिए कि जो जो उसने F.I.R. में लिखा है वे सब सबूत के समेत कोर्ट में दी जाए। सपोज कीजिए चोट लगी है तो मेडिकल, अगर कपड़े फटे हैं तो कपड़े भी सीज होने चाहिए, वे भी जाना चाहिए। कोई विटनेस है तो अच्छी बात है। ऐसे ही अगर लड़का है उसके ऊपर कोई झूठा केस लगा है तो वो साबित करे कि ये कपड़े जो फटे हैं ये इस एंगल से फटे हैं कि लड़की ने खुद फाड़े हैं। अगर बात करते हैं चोट की, तो चोट भी अगर वो ये साबित कर दे कि लड़की ने खुद ही मारी हुई है, मतलब अगर स्क्रैचेज है, कोई निशान है, तो ऐसा है कि उसके खुद के हाथों से है, उसकी उंगलियों का साइज़ है या उसके नेल्स हैं, उनसे पता लग जाता है कि वो स्क्रैचेज खुद के उसके डले हुए हैं। कोर्ट में अगर केस जीतना है तो हर फैक्ट झूठा साबित करे। बर्डन ऑफ प्रूफ, नॉर्मल ऐसे केसों में बर्डन ऑफ प्रूफ लड़के के ऊपर होता है कि उसको साबित करना होता है कि वो गलत नहीं है, सही है। लेकिन धीरे धीरे अब कोर्ट का रवैया भी चेंज हो रहा है, बदल रहा है। कोर्ट भी अब लड़की से पूछती है कि आपके साथ अगर सच में असाल्ट हुआ या गलत हुआ तो आप भी साबित कीजिए, आपका अपना मेडिकल, आपके कपड़े, बहुत सारी चीज़ों को चेक करती है। दोस्तों कोई भी चीज़ है पहले एक बार पीक पर जाती है फिर डाउन भी आती है। जैसे रेप की बात करें, सबसे पहले क्या था कि अगर शादी का झांसा देकर रेप किया, लड़की ने सिंपल बोल दिया तो लड़के को सज़ा हो जाती थी। अब बहुत सारी जजमेंट आ चुकी है जो कहती है कि शादी का झांसा देकर रेप करना रेप नहीं कहलाएगा। अगर आपकी उम्र 18 साल की है या उससे ऊपर की है और आपने ऐसे कोई संबंध बनाए हैं तो आपने अपनी मर्जी से बनाए और रेप नहीं है। इसी प्रकार से 354 पहले बहुत बड़ा बवाल था, लेकिन अब धीरे धीरे डाउन जा रहा है, फ़र्क पड़ रहा है। अब कोर्ट सिर्फ लड़के को ही नहीं लड़की को भी देखती है कि आपके साथ अगर गलत हुआ तो आपके सबूत कहाँ है, क्योंकि लड़की की तरफ से इन्वेस्टिगेशन करती है पुलिस। अगर पुलिस कोई विटनेस, सपोज कीजिए 354 के आरोप लगे हैं कि भाई लड़की को छेड़ा गया, उसके कपड़े फाड़े गए, परेशान किया गया, तो पुलिस के ऊपर भी ये बात आती है कि भाई आपने इन्वेस्टिगेशन क्या की, कोई कपड़े फटे हैं सच में, क्या उनसे ऐसा लग रहा है, उसको जो स्क्रैचेज या चोट लगी है तो सच में ऐसी है कि किसी और ने मारी है या वो खुद भी तो मार सकती है। अगर निशान ऐसे डले हुए तो सिंपल ये भी तो हो सकता है कि मैं अपने हाथ से ऐसे कर सकता हूँ। तो ऐसे कंडीशन में ये भी देखा जाता है कि भी लड़की के नेल्स हैं या नहीं हैं। उस वक्त सबसे पहले अच्छा ये काम हो कि अगर लड़का उस वक्त लड़की के, अ, फोटोग्राफ्स नेल्स के ले ले, अगर उसने नेल्स अपने आप को मारे उसके फोटोग्राफ्स ले ले और अपने भी नेल्स के ले ले, अगर खुद के नेल्स नहीं है देखिए, क्योंकि फ़ोटो में तो पता लग जाता है कि फ़ोटो किस वक्त ली गई है, किस डेट को ली गई है, किस समय ली गई है, तो ये साबित हो जाता है कि मैंने तो खुद को चोट मारी नहीं है। तो ये चीज़ भी बड़ा बहुत अच्छा रहता है, बहुत अच्छा प्रूफ है केस जीतने के लिए। तो ऐसा कभी हो तो आप ये चीज़ को भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन नॉर्मली कहने का मतलब ये है कि धीरे धीरे कोर्ट का रवैया भी चेंज हो रहा है कि बर्डन ऑफ प्रूफ लड़के के ऊपर ही क्यों हो, लड़की के ऊपर भी हो। लेकिन जहाँ तक बात करें इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की, जैसे कि व्हाट्सअप, फेसबुक, इसमें अगर कोई चैट की गई है, कोई मैसेज किया गया है, तो वो तो एकदम लड़के के अगेंस्ट ही होता है अगर उसके मोबाइल से किया गया है। तो ऐसे केस में तो सेटलमेंट कर लेना ही भला होता है, नहीं तो सज़ा होनी पक्की।
पुलिस का रोल, दोस्तों नॉर्मली पुलिस का रोल ये होता है कि अगर कोई भी उसके पास कंप्लेंट आती है तो मजबूरी में उसको रजिस्टर करनी पड़ती है, क्योंकि सेक्शन 166 से ipc कहता है कि अगर पुलिस रेप, छेड़खानी या एसिड अटैक या किसी स्त्री को गाली देने के संबंध में कोई कंप्लेंट है, अगर रजिस्टर नहीं करती है तो उसको दो साल तक की सजा हो जाएगी। तो अपने जॉब बचाने के लिए भी झूठी कंप्लेंट भी स्वीकार कर लेते हैं और उस पर F I R रजिस्टर कर देते हैं। लेकिन अगर आपके पास कोई जेन्युइन प्रूफ है, सपोज कीजिए अगर आपने कोई वीडियो बनाई हुई है तो आप उसको देख करके F I R होने से बच सकते हैं। लेकिन अगर F I R हो भी गई है और आपने जहाँ पर ये इंसिडेंट हुआ आपके साथ, अगर वहाँ पर कोई सीसीटीवी कैमरा है या किसी और राह चलते किसी व्यक्ति ने कोई वीडियो बना ली है और उससे ये साबित होता है कि आप सही है, तो आप उसको देख करके उस F I R को कैंसिल करा सकते हैं, पुलिस से FR लगवा सकते हैं। तो ऐसे भी आप बच सकते हैं। वैसे जितने भी ये सेक्शंस हैं, मतलब जितने भी ये पांचों के पांचों सेक्शन हैं, इसमें किसी में भी सात साल से ज़्यादा की सज़ा नहीं है। तो सात साल तक की सज़ा वाले केसों में पुलिस की पावर होती है अरेस्ट करने या नहीं करने की। तो ऐसे में पुलिस की मर्जी है कि वो आपको अरेस्ट करे या नहीं करे। पुलिस चाहे तो आपको छोड़ भी सकती है, विदाउट अरेस्ट भी चार्जशीट फाइल हो सकती है। विक्टिम कंपनसेशन की बात करें तो कोई भी लड़की केस के चलते हुए कोर्ट में सेक्शन 357 ए सीआरपीसी में एप्लीकेशन लगा करके कंपनसेशन ले सकती है। अगर वो कोर्ट से नहीं लेना चाहे तो डीएलएसए में भी एप्लीकेशन लगाकर वहाँ से भी कंपनसेशन ले सकती है। कंपनसेशन कोर्ट में केस चलते हुए भी मिल सकता है, मतलब ज़रूरी नहीं है कि जजमेंट है, जजमेंट से पहले भी आप कंपनसेशन ले सकते हैं और जजमेंट के बाद भी जैसा आपका मन करे वैसा कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।